बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ईद के लिए बहुत ही खूबसूरत सा और न्यू एंड स्टाइलिश सा
sleeves design. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक पट्टी ली है, फैब्रिक पट्टी।
एक इंच इसकी चौड़ाई है और इसको दोनों साइड से मोड़ते हुए मैंने ये बारीक सी इसकी स्ट्रिप तैयार कर ली है। अब मैंने एक फैब्रिक पट्टी ली है ढाई इंच की और वही बारीक स्ट्रिप जो मैंने अभी तैयार की है इसके ऊपर इसको लगाते हुए अभी स्टिच कर लूँगी। इस फैब्रिक पट्टी के नीचे मैंने बुकरम भी अटैच की है और इस तरह से इतने फासले पर मैं इसको अटैच कर लूँगी। तकरीबन हाफ़ इंच से कुछ ज़्यादा फासला है। और अब दूसरी साइड पे भी मैं इतने ही फासले पर दूसरी स्ट्रिप अटैच कर लूँगी। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये एक पैटर्न हमारा रेडी हो गया है। अब मैं ये बो बनाने जा रही हूँ और इसका तरीका आपको सिखाती हूँ। इसका पहले से मैंने ये तमाम बो रेडी कर लिए हैं। इसके लिए मैंने फैब्रिक की स्ट्रिप बनाई है हाफ़ इंच की और इसकी लंबाई साढ़े तीन इंच है। दो पट्टियाँ मैंने ली हैं और दोनों पट्टियों को दरमियान में मैं इस तरह से फ़ोल्ड करके दोनों को एक साथ मिलाते हुए इसके दरमियान अब मैं सुई से इन दोनों स्ट्रिप्स को जोड़ लूँगी। इसके बाद अब स्मॉल साइज़ का ब्लैक पर्ल लूँगी और इसके ऊपर इसको अटैच कर लूँगी खूबसूरती के लिए और इसको मज़बूती से लगा लूँगी। इसमें जो डिज़ाइन मैं फ़ॉलो कर रही हूँ ये तमाम डिज़ाइन आप अलग-अलग करके भी बना सकते हैं। तीन तरह के डिज़ाइन मैं एक ही बाजू पे बना रही हूँ। तो ये देखिए बो हमारी रेडी हो गई है। अब इसके लिए मैंने एक डोरी ली है जिसकी लंबाई तकरीबन पाँच इंच या साढ़े चार इंच मैंने ली है। अब इसको दरमियान से गोलाई में फ़ोल्ड करके इसको एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इसको मज़बूती से बांध दूँगी और इस तरह से इसको शेप दूँगी ताकि क्रॉस का डिज़ाइन दरमियान में से नज़र आए। और धागा भी मैंने दूसरे कलर का ही लिया है ताकि नज़र आए। और इस तरह से तमाम मैंने बना ली हैं डोरी। अब डेढ़ इंच का एक फैब्रिक का पीस लूँगी और इसको फोल्ड करके दोनों साइड से एक स्ट्रिप तैयार करूँगी। अब इस स्ट्रिप को डोरियों के दरमियान से निकालूंगी और दो दो डोरियाँ करते हुए हमने इनको आपस में अटैच करना है। और अटैच करने में ये ख्याल रखें कि दोनों साइड की डोरियाँ जो हैं वो फ्रंट साइड इनकी आपस में नज़र आती हो। और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लूँगी और अब सुई धागे की मदद से इसको पक्का कर लेती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे मशीन की सिलाई भी लगा सकते हैं।
अब यहाँ पे इसको पक्का करते हुए कंप्लीट कर लूँगी। यहाँ पे देखिए इसको सीधा कर लेते हैं और इस तरह से इसकी लुक आएगी। तो इस तरह की तमाम मैंने रेडी करके रखी हैं। अब हम फैब्रिक का एक पीस लेंगे तीन इंच चौड़ाई का और बुकरम भी लगा लेंगे, पेस्ट कर लेंगे। अब इसको दरमियान में से क्रीज लाइन बिठाते हुए दरमियान फाइंड आउट करेंगे। अब यहाँ पे मैंने जो बो बनाई है उसको दरमियान में से दरमियान सेट करते हुए इसको साइड से लगाते जाएंगे, सेट करते हुए सिलाई लगाते जाएंगे और इसी तरह से फासले में हमने ये तमाम बोज अटैच कर लेनी है। दरमियानी फासला आप अपने हिसाब से सेट करें, जहाँ पे इसकी सेटिंग अच्छी आती है वहाँ पे आपने इसको सेट करके सिलाई लगाते जाना है। और वन बाय वन ये तमाम स्ट्रिप्स हम अटैच कर लेंगे। और अगर आप चाहें तो ये डिज़ाइन आप ट्राउज़र पे भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। और वन बाय वन करके तमाम दूसरी साइड से भी हम इसको स्टिच कर लेंगे और उतना ही फासला रखते हुए स्टिच करेंगे जितना दूसरी साइड से फासला रखा है। आप चाहें तो इस डिज़ाइन को एज़ इट इज़ भी ट्राउज़र एंड sleeves पर अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। अब जो ब्लैक कलर का हमने डोरी वाला डिज़ाइन बनाया है इसको दरमियान में रखते हुए सेट करते जाना है और दरमियान से दरमियान मिलाते हुए हमने यहाँ पे इसको लगाते जाना है। लगाते हुए आपने सेटिंग करके आगे चलना है ताकि डिज़ाइन नफासत आए और डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरती से बने।
नफ में।
अब हमने एक्स्ट्रा डोरी को काटना है। दूसरी साइड से भी एज़ इट इज़ हमने इसको स्टिच कर लेना है। तो लीजिए हमारा ये डिज़ाइन भी रेडी है। एक्स्ट्रा डोरी को मैंने काट लिया है। अब मैंने बुकरम के ऊपर कट वर्क रेडी किए हैं और इन कट वर्क की लंबाई और चौड़ाई ढाई इंचेस है। अब इसको मैंने फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है और बिल्कुल किनारे पे मैंने एक सिलाई लगा देनी है। अब बुकरम के बिल्कुल साथ साथ में इसको स्टिच कर लूँगी।
एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर लेते हैं और कट्स लगा लेंगे जहाँ पे ज़रूरत हो और इस तरह से इसको सीधा करके इस तरह कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने एक फैब्रिक पट्टी अगेन ली है जिसकी लंबाई तीन इंच और चौड़ाई आधा इंच है। तो इसको मैं इस तरह से फोल्ड करते हुए डिज़ाइन बनाऊंगी। इसका ट्रायंगल बना लूँगी, एक बड़ा ट्रायंगल और एक छोटा सा ट्रायंगल बनाऊंगी। अब यहाँ पे इसको किस तरह से सेट करना है ये आप देख लीजिए। इसको इसके ऊपर रखते हुए मैं इसको स्टिच करूँगी। बस आपने कटवर्क की जहाँ पे राउंड दरमियान में आता है वहाँ पे इसको लगाते हुए इसको स्टिच करते जाना है। अब ये छोटा सा ट्रायंगल जो मैंने बनाया था ये कटवर्क के बिल्कुल दरमियान में मैं लगाती जाऊंगी। टॉप स्टिच लगाते हुए बहुत ही एहतियात के साथ इसको लगाते जाना है। और यहाँ पे तमाम मैं इसको कंप्लीट कर लूँगी। अब मैं इन दोनों डिज़ाइंस को आपस में मिलाते हुए बिल्कुल stitching लाइन के ऊपर स्टिच करूँगी। अब इसको सीधा करते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाऊंगी ताकि ये अच्छे से बैठ जाए, क्योंकि इन दोनों पैटर्न्स में मैंने बुकरम का यूज़ किया है तो टॉप स्टिच की मदद से इसको अच्छे से बिठा लेंगे। अब तीसरा वाला डिज़ाइन भी इसके ऊपर रखते हुए stitching लाइन के ऊपर मैं इसको स्टिच कर लूँगी और अगेन इसको सीधा करके टॉप स्टिच लगा लूँगी। अब मैं sleeves का फैब्रिक लूँगी और डिज़ाइन को नीचे रखते हुए इसके ऊपर इस तरह से अटैच करूँगी और टॉप स्टिच लगा दूँगी। बहुत ही सफाई के साथ। नीचे और ऊपर का कोई भी कपड़ा खिंचा हुआ नहीं होना चाहिए ताकि झोल ना आए। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन हमारा रेडी है। तो आज का डिज़ाइन आप अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत और नई डिज़ाइन के साथ फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।